हेलो दोस्तों, मेरा चैनल Techspace में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम देखेंगे कि Nifty किस तरह बिहेव किया और कल जो है 30 june Nifty कैसे बिहेव कर सकता है। कल के वीडियो में जैसे मैंने एक्सप्लेन किया था, Nifty अभी भी एक कंस्ट्रेंड रेंज में है, 15700 के नीचे ना ही जा रहा है और 5900 के ऊपर ना ही ब्रेकआउट हो रहा है। तो इसी रेंज के अंदर पिछले तीन चार दिनों से Nifty मूव कर रहा है। तो ये इसलिए हो रहा है क्योंकि एक अच्छा सा ट्रिगर चाहिए ताकि Nifty नीचे या ऊपर ब्रेकआउट दे। तो आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आने वाले दिनों में जब ये फिफ्टी सेवन हंड्रेड के नीचे क्लोजिंग या फिफ्टी नाइन हंड्रेड के ऊपर क्लोजिंग देगा तो उसके आगे के कुछ दिन ट्रेंडिंग डे हो सकते हैं। तो तब तक जब तक हमें क्लैरिटी नहीं मिल जाता है मार्केट का तो हम तब तक इंट्राडे बेसिस पे ही ट्रेड करना ज़्यादा बेहतर रहेगा ताकि आपका कैपिटल बच सके और आप ज़्यादा लॉसेस ना देख सके। यदि आप सेलर हो, ऑप्शन सेलर्स हो, तो ये सेल करने का बहुत अच्छा मौका है। आप सिक्सटीन थाउजेंड और फिफ्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का जो शॉर्ट स्ट्रैडल है वो सेल करके आप पैसे बना सकते हो। तो हम देखेंगे कि कल के लिए Nifty क्या लेवल फॉलो कर सकता है। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर जो आप पढ़ लीजिएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो Nifty आज फिफ्टीन एट हंड्रेड में क्लोज हुआ, जो कि फिफ्टीन सेवन हंड्रेड और फिफ्टीन नाइन हंड्रेड के सेंटर पॉइंट में है। तो अगर कल Nifty एक अच्छा मूव चाहिए तो फिफ्टीन नाइन हंड्रेड एंड थर्टी के ऊपर अगर Nifty मूव करता है तो आपको बहुत अच्छा एक अप ट्रेंड मिलने का चांसेस है। और अगर Nifty कल डिसिसिवली फिफ्टीन सेवन हंड्रेड के नीचे या फिफ्टीन सिक्स एटी एट के अराउंड आकर ट्रेड करना शुरू कर देता है तो आपको एक अच्छा डाउन ट्रेंड मिलने के चांसेस है। तो आपका पहला टारगेट जो होगा ये होगा सिक्सटीन थाउजेंड, और अगर सिक्सटीन थाउजेंड होगा पहला टारगेट, और यहाँ पे आपका पहला टारगेट होगा फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास। इसको भी अगर ब्रेक करता है तो उसके बाद आपको एक अच्छा ट्रेंडिंग मूव मिल सकता है। Banknifty में देखेंगे, Banknifty एक अच्छा खासा डाउन ट्रेंड में है। Banknifty थर्टी फोर थाउजेंड के पास गया था, फिर अब फिर से वो thirty three thousand two sixty nine के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो Banknifty में but over a period of time Banknifty भी कंसोलिडेट ही कर रहा है। इसके लिए एक अच्छा ट्रिगर मिलेगा तो Banknifty ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ ब्रेकआउट देगा। तो अगर हम देखेंगे आ, कल कल के लिए जो इंट्राडे लेवल्स है, अगर Banknifty 33,423 के ऊपर ट्रेड करना शुरू कर देता है तो आपका पहला टारगेट होगा 33,549। और यदि अगर नीचे जाता है कल, Banknifty ने अगर आप देखेंगे तो 33,180 या 200 के अराउंड बहुत अच्छा सपोर्ट लिया है। अगर इसको डिसिसिवली ब्रेक करके यहाँ पे ट्रेड करना शुरू कर देता है तो Banknifty बहुत अच्छा डाउनफॉल दे सकता है, जो Banknifty को लेके जा सकता है 33,000 तक। आ, देखो मैं आपको आज एक ही टारगेट दे रहा हूँ, वो इसीलिए क्योंकि मार्केट में कुछ क्लैरिटी आना ज़रूरी है। अगर आप ग्लोबल मार्केट भी देखेंगे तो ग्लोबल मार्केट भी बिल्कुल फ्लैट है, यूएस फ्यूचर्स फ्लैट है और डैक्स फ्लैट है, सब कुछ फ्लैट ही चल रहा है। वो इसीलिए क्योंकि आ, कुछ इंपॉर्टेंट डेटा जो है वो आना बाकी है, जैसे यूएस इकोनॉमिक जीडीपी डेटा, वो जब मार्केट डेट में डेटा आ जाएँगे तो उसके बाद मार्केट डिसाइड करेगा कि उसे कहाँ पे जाना है। तो उसके बाद आप एक अच्छा ट्रेंडिंग मूव ले सकते हैं। तब तक आपको बहुत कंफ्यूजन होगा, अगर गैप डाउन ओपन हो रहा है तो उसे बाय आउट किया जा रहा है, अगर गैप अप ओपन हो रहा है तो उसे सेल आउट किया जा रहा है। तो इसी तरह मार्केट रेंज बाउंड मार्केट में है। अगर हम ओपन इंटरेस्ट देखेंगे तो कल के लिए Nifty का ओपन इंटरेस्ट जो है 15,800 में मैक्सिमम पुट और कॉल रेशियो है और पुट और पीसीआर जो है वन है, तो जो कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स इक्वल अमाउंट में है। तो यहाँ पे कहीं पे भी अगर हंड्रेड पॉइंट्स ऊपर नीचे अगर होता है तो बहुत फर्दर एक बड़ा फॉल या बड़ा राइज हम देख सकते हैं, उसके चांसेस है। और कल एक्सपायरी भी है तो इसके कुछ चांसेस थोड़े बढ़ जाते हैं। अब हम देखते हैं Banknifty. Banknifty में जो है मैक्सिमम पुट ऑन अच्छा सपोर्ट जो है थर्टी थ्री थाउजेंड में है, तो इसे इसे ऐसे ही ब्रेक करना बहुत मुश्किल होगा unless and until there is a good reason for the market to move. और मैक्सिमम कॉल राइटिंग जो है थर्टी थ्री फाइव हंड्रेड में हुआ है, तो इसी के बीच में मार्केट जो है वो ट्रेड ट्रेड कर रहा है। तो एक अच्छा अगर न्यूज़ आ जाता है या अच्छा कोई आ, आ, अच्छा कोई नेगेटिव न्यूज़ या पॉजिटिव न्यूज़ आ जाता है तो उसके हिसाब से जो अनवाइंडिंग होगी, अगर अच्छा न्यूज़ आया तो ये मार्केट ऊपर बढ़ना शुरू हो जाएगा और ये सब सारे राइटर्स जो है वो अनवाइंड करना स्टार्ट कर देंगे और मार्केट अच्छा से ऊपर जाएगा, और नेगेटिव न्यूज़ आया तो उसका ऑपोजिट होगा। तो इस तरह आप कल के लिए एक्सपायरी डे के लिए आप ट्रेड प्लान कर सकते हैं। अगर आप एक्सपायरी का दिन जो है वो ध्यान से ट्रेड कीजिएगा, क्योंकि आ, पिछले दो एक्सपायरी में हमें बहुत अच्छा सा ट्रेंडिंग मूव मिला था, तो हमें एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि हमें इस एक्सपायरी में भी ट्रेंडिंग मूव मिल सकता है करके। हो सकता है मार्केट रेंज बाउंड ही रह जाए और ख़त्म हो जाए। आप फॉरेन मार्केट्स को ट्रैक कीजिएगा सो that आपको एक क्लैरिटी मिले कि मार्केट एक्चुअली कहाँ जाना चाहता है। आ, इस वीडियो को देखने के लिए thank you. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आप लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks.